कुल स्तारा केंडिडेटा जो चेकिंग के दौरान पकड़ेंगा जिनसे कुछ मोबैल डिवाइस पकड़ेंगे हैं अमबाला में सेना के खड़गा स्टेडियम में डिफेंस सिविल की भरती के लिए एक्जाम चल रहा था जहां हरियाना पंजाब हिमाचल यूपी और राजस्थान सही दूर दूर से सैकडो परिक्षार थी भरती का एक्जाम देने आये हुए हैं लेकिन इसी बीच अधिकारी को एक्जाम दे रहे एक 24 सिंग नाम के यूवक पर शक हुआ तो उसकी तलाशी ली गई तो पाया गया कि भे मुबाइल से किसी से बातें करके पेपर सॉल्व कर रहा था बाद में जब बाकी परिक्षार्थियों की तलाशी ली गई तो कुल 17 लोगों से टिवाइस मिले जिनने तुरंत स्थानी पुलिस के हवाले कर दिया गया पकड़ी गई लोगों में से कुछ केंडिडेट फर्जी भी पाय गए जो अन्य किसी के स्थान पर पेपर दे रहे थे फिलहाल अंबाला पुलिस ने इन 17 यूगों के खिलाफ आईपीसी की धारा 420, 120B, 419 और आईटी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करके इन्हें कोट में पेश करने की तैयारी शुरू कर दी है आर्मी की कुछ पोस्ट हैं जैसे कुक मेसेंजरी चादी का पेपर था खड़का स्टेडियम में उसमें हर्याना वे दूसरे परांतों के भिन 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 राज्यों से वे हर्याना के भिन भिन जिलों से केंडिडेट पेपर देने के लिए आई हुए थे कुल स्तारा केंडिडेट है जो चेकिंग के दौरान पकड़े गए जिन से कुछ मोबैल डिवाइस पकड़े गए है जिस बेस पे रात F.I.R. दर्ज की है उनुमें स्तारा आरोपियों को मैंने ग्रिफतार किया है और तप्तीश के दौरान कुछ केंडिडेट हैं जो फर्जी भी पाए गए हैं जो दूसरों की जगा फिक पर देने के लिए आए हुए है इसमें हमने चारसो बीस एकसो बीस भी चारसो निश और आईटी एक्ट के तहट मुकदमा दर्ज करके अब इनको पेश करेंगे कोट म से सबंदी तारोपियों का जो मेन आरोपी हैं उनका पुलिसर माड लिया जाएगा और इसके तार कहां कहां तक जुड़े हैं क्या रेक अटेक कौन वोग इसमें सामिल हैं उनके बारें पुस्ताच की जाएगी और उनको गिरफतार किया जाएगा अपने असपास से जुड़े ऐसे ही अपडेट्स पानी के लिए देखते रहें अंबाला ब्रेकिंग न्यूस हमें फीजबुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और अपने एपल और एंड्रोइड मोबाइल फोन के प्ले स्टोर से हमारी एप अमाला ब्रेकिंग न्यूस जाउनलोड करें